Pizza बनाने के लिए हम सबसे पहले pizza का बेस तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक बर्तन लेंगे और इस बर्तन में हम सबसे पहले एक कप या फिर 200 ग्राम maida डालेंगे और आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे। एक चम्मच हम baking powder डालेंगे और आधी छोटा चम्मच हम baking soda डालेंगे। इसको अच्छे से मिलाएंगे। अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें पाँच चम्मच फ्रेश दही के डालेंगे। यहाँ पर हमने ये खास ध्यान रखना कि दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका नरम और मुलायम आटा तैयार करेंगे। आटा थोड़ा सा टाइट हो गया है, इसलिए हम इसमें दो तीन चम्मच पानी के डालेंगे और इसको मसल मसल कर इसका नरम आटा तैयार करेंगे। आप देख सकते हो कि आटा काफ़ी हद तक नरम हो चुका है। अब हम इसमें एक दो चम्मच तेल के डालेंगे और फिर से इसको मसलेंगे। आटा तैयार हो चुका है। अब हम इसको 10-15 मिनट के लिए साइड पे रख देंगे। जब तक हमारा आटा रेस्ट कर रहा है, हम पिज़्ज़े को बेक करने के लिए कढ़ाई तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक कढ़ाई में एक टोरी नमक डालेंगे, इसके सेंटर में एक स्टैंड रखेंगे और इस कढ़ाई को हम ढक के 10 से 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर प्री हीट करेंगे। आटे को रखे हुए 15 मिनट हो चुके हैं। अब ये आटा बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको एक बार फिर से मसलेंगे। साथ ही हम अब इसका एक बड़ा सा पेड़ा बनाएंगे ताकि हमारा pizza का बेस बहुत अच्छा बने। अब हम एक चकला लेंगे, इस पर सूखा आटा फैलाएंगे और इस पर पेड़े को रखकर सबसे पहले हाथों से फैलाएंगे और इसको बिल्कुल मोटा बेल लेंगे। पतला बिल्कुल नहीं बेलेंगे, नहीं तो हमारा pizza का बेस अच्छा नहीं बनेगा। अब हम घर की कोई भी थाली लेंगे, इस पर दो तीन चम्मच तेल के डाल के अच्छे से ग्रीस करेंगे। अब हम pizza बेस को उठाकर इस थाली पर रख देंगे। अपनी फिंगर की हेल्प से इस पर हम ऐसे खड्डा सा बनाएंगे। हम एक फोक की हेल्प से इसके बीच शेक करेंगे ताकि जो हमारा pizza बेस फूले ना। अब हम इसके ऊपर दो चम्मच pizza sauce लगाएंगे। अब हम इस पे ग्रेट की हुई mozrella cheese डालेंगे।
इसके बाद हम इस पर कटी हुई शिमला मिर्च लगाएँगे, कटे हुए टमाटर लगाएँगे और कटे हुए प्याज लगाएँगे। आप अपनी पसंद से जैसे मर्ज़ी पिज़्ज़े को सजा सकते हो। अब फिर से हम इसके ऊपर ग्रेट की हुई mozrella cheese डालेंगे, ओरिगेनो और chilli flakes डालेंगे। अब हमारा pizza बिल्कुल तैयार है। अब हम इसको बेक करें। कढ़ाई भी प्री हीट हो चुकी है। अब हम बहुत ही केयरफुली इसमें पिज़्ज़े वाली थाली रखेंगे और इसको ढक के 15 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर बेक होने देंगे। 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम एक बार कढ़ाई का ढक्कन हटाकर देखेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारा pizza कितने अच्छे से बेक हुआ है और ये दिखने में भी कितना सुंदर लग रहा है। अब हम इसको बहुत ही केयरफुली बाहर निकालेंगे क्योंकि कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारा Homemade pizza कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.